हेलो फ्रेंड्स, Symphony लिमिटेड की डेटा एनालाइज करते हैं, चार्ट एनालिसिस करते हैं। हम इसमें तीन बातें देखेंगे कि कंपनी का पास्ट परफॉर्मेंस कैसा रहा निफ्टी 50 शेयर्स के मुकाबले और करंट सिचुएशन क्या है, उसमें हम चार्ट भी देखेंगे और डिलीवरी वॉल्यूम भी देखेंगे और फिर डिसाइड करेंगे कि आगे क्या किया जाए। तो सबसे पहले देखेंगे कि पिछले कुछ सालों में इन्वेस्टर को क्या मिला। ये देखें, 1/1/2014 को शेयर की प्राइस थी 212, जो 6 साल में बढ़कर हुई है 1148, यानी कि कंपनी ने इन्वेस्टरों को मालामाल कर दिया। और यह लॉकडाउन के समय जो लोएस्ट पॉइंट पर 23 मार्च को काम कर रहा था वो टाइम की प्राइस, और यह अभी की प्राइस। और वही 4 दिन के प्राइस अगर हम निफ्टी 50 की देखें तो ये रही 6301, 12182, 7610 और 11504। अभी इसमें दोनों के कंपैरिजन करनी है तो हमें 1 लाख रुपया अगर इन्वेस्टर ने डाला है 1/1/2014 को, तो क्या हुआ वो देखना पड़ेगा और फिर कंपेयर करते हैं। देखें, सिम्फनी में 1 लाख इन्वेस्ट किया और वो 1 लाख 6 साल के बाद हो गया 5,41,000। तो सचमुच ने कंपनी ने इन्वेस्टरों को मालामाल कर दिया और फिर नुकसान भी नहीं होता है। देखें, लॉकडाउन में प्राइसेस कम होती है तभी अभी 4,29,000 वैल्यू है 1 लाख रुपए की। और निफ्टी 50 में क्या होता है, निफ्टी 50 शेयर्स में 1 लाख का 1,93,000 हुआ, 1,20,000 हुआ और बाद में 1,82,000 हुआ। तो अगर यहाँ पर हम कंपैरिजन करते हैं तो 1 लाख के ऊपर सिर्फ 82,000 मिला निफ्टी 50 शेयर्स में और यहाँ पर 3,29,000 मिला, यानी कि 4 गुना मुनाफा मिला है सिम्फनी में। अभी हम देखते हैं कि अभी का चार्ट क्या कहता है। तो यह है जनवरी से आज तक का चार्ट। कंपनी के शेयर्स में ये साल वीकनेस रही। ये जनवरी का जो हाई था 1380 अप्रोक्सीमेट 1400 का, वो अप्रैल के बाद में जो निफ्टी 50 के काफी शेयर्स ऊपर आए हैं तो ये सिम्फनी का शेयर ऊपर नहीं आ सका। लोएस्ट दिखाया था 700 रुपए का और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस मिला है 1050 में, जो रेजिस्टेंस अप्रैल में हुआ था बढ़िया वॉल्यूम में, और फिर वो रेजिस्टेंस अभी तक कंपनी क्रॉस नहीं कर पाई है। पिछले दिनों से अगर हम लगातार देखें, मई महीने से एक रेंज बाउंड मार्केट हो गई है कंपनी के शेयर्स की। देखें, यहाँ पर ये जो सपोर्ट जोन था इसमें से ब्रेकआउट हुआ है, लेकिन वापस अपनी ट्रेडिंग जोन में शेयर आ गया। यहाँ पर एक सपोर्ट फॉर्म हुआ, दूसरा सपोर्ट यहाँ पर वापस सेम रेंज पे फॉर्म हुआ। और पिछले दिनों में एक वॉल्यूम बढ़ने की कोशिश की है, लेकिन प्राइस ऊपर नहीं बढ़ पाई। तो वॉल्यूम डेटा हम देखेंगे। यह सिम्फनी लिमिटेड, ये दिन को ओपन हाई लो क्लोज, यह एवरेज और यह ट्रेडिंग क्वांटिटी और डिलीवरी क्वांटिटी। तो फ्राइडे को ट्रेडिंग वॉल्यूम हुआ 1,27,000 शेयर का और डिलीवरी वॉल्यूम हुआ 73,000 शेयर्स का, जो ज़्यादा है। ये अगर जून से सितंबर का डेटा देखें अगर हम, तो उसमें 18 जून से 8 सितंबर को 59 डेज काम हुआ और भाव घूमता रहा 950 से लेकर 820 के बीच में, और डेली वॉल्यूम था 58,000 शेयर्स और डिलीवरी डेटा था रोज का 24,000 शेयर्स, जो अभी एक दिन बढ़ा है सिर्फ फ्राइडे को। अगर यही बढ़त या यही वॉल्यूम जैसे 50 लाख शेयर्स, 60 लाख शेयर्स का वॉल्यूम ये चालू रहता है अगर 2-3 दिनों, तो इसमें एक अच्छी तेजी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर ये 900 के ऊपर टिकता भी है और वो भी अच्छे वॉल्यूम के साथ, अच्छे वॉल्यूम माने कल का वॉल्यूम नहीं, अगर 50-60 हजार का भी ट्रेडिंग वॉल्यूम होता है 2-3 दिन, तो इसमें हम बढ़िया तेजी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Thank you.